Hello students, welcome to Study Circle 2.0। So कैसे हैं आप सभी लोग? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सो, दोस्तों हम लोग पढ़ रहे हैं design of steel structure, ठीक है। और design of steel structure में हमारा तीसरा चैप्टर चल रहा है जो कि है हमारा बोल्ट जॉइंट, ठीक है। और बोल्ट जॉइंट भी बहुत जल्दी आपका फिनिश होने वाला है, ठीक है। बिल्कुल भी परेशान ना हो आप लोग, ये चैप्टर काफ़ी छोटा था आपका, ठीक है, रिवेट जॉइंट के कंपेरिजन में। और दोस्तों जो हमारा design of steel structure का ये चैप्टर सेकंड रहेगा, इसमें आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। तो नया टॉपिक क्या है दोस्तों, तो आज हमें कुछ दोस्तों यहाँ पर स्टैंडर्ड्स पढ़ने हैं, ठीक है, जो कि हमारे बोल्ट जॉइंट के लिए रहेंगे। और ये हमारे Indian standard eight double zero two thousand seven के अंडर में है, ठीक है। तो आप आज हेडिंग लगा लीजिए जल्दी से, standards for bolt joint according to Indian standard eight double zero two thousand seven, ठीक है। ये आप हेडिंग लगा लीजिए और बता दें कि ये जो design of steel structure है ये किस किस बोर्ड के स्टूडेंट्स पढ़ सकते हैं। तो देखिए, ये पहली बात तो जो आपका सब्जेक्ट है दोस्तों DSS यानी कि design of steel structure, ये Civil Engineering का एक मेन सब्जेक्ट है, ठीक है, जो कि Civil Engineering 6th semester के जो भी यूपी वाले बच्चे हैं वो पढ़ सकते हैं, और अदर बोर्ड के जो भी बच्चे हैं Civil Engineering से बिलोंग करते हैं तो वो भी इसको पढ़ सकते हैं। बट ध्यान रखना कि आपके में ये design of steel structure होना चाहिए, ठीक है। तो आप भी इसकी कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो हमारी आज की हेडिंग क्या रहेगी, standards for bolt joint according to Indian standard eight double zero two thousand seven, ठीक है। चलिए, यानी अगर इसको हम हिंदी में लिखेंगे तो ये हिंदी में हो जाएगा भारतीय मानक कोड eight double zero two thousand seven, ठीक है, के अनुसार। और आप मुझे ये बताएंगे कि इस कोड के अंतर्गत कौन सी आपकी जो मेथड है वो आएगी, एल एस एम या डब्ल्यू एल एस एम, जो भी आपके मन में आए वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बता देना, ठीक है। के अनुसार बोल्ट जोड़ के लिए विशिष्टियाँ, हिंदी में इसको विशिष्टियाँ कहते हैं स्टैंडर्ड्स को, ठीक है, के लिए विशिष्टियाँ। जैसे हम लोग रिवेट जॉइंट पढ़े थे, उसकी डिज़ाइनिंग वगैरह पढ़े थे ना, तो उसमें हमें कुछ चीज़ें ध्यान में रख के चलना होता था कि डाया कैसे निकालेंगे, ठीक है, इसके बाद पिच कैसे लेना है, मिनिमम पिच कितना लेना है, मैक्सिमम कितना लेना है, एज डिस्टेंस कितनी होनी चाहिए, ये सब चीज़ें हम देखे थे। वही स्टैंडर्ड्स यहाँ पर भी आपको नोट करने हैं, ठीक है, और वो नोट करने इस कोड के अकॉर्डिंग, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारा नॉमिनल डाया, ठीक है, नॉमिनल डाया जिसको हम कहते हैं सामान्य व्यास, ठीक है। तो सामान्य व्यास होता क्या है इसके बारे में तो हम आपको पहले ही बता चुके थे कि अगर आप मार्केट से कोई एक बोल्ट खरीद के लाते हो इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से, और मान लो ये यहाँ तक थ्रेड है, चूड़ी कटी हुई है इसमें, तो इसका जो ये सैंक होगा, ये सैंक, इसका जो डाया होगा, ठीक है, डाया ऑफ सैंक स्मूथ वाला, ठीक है, उसका जो डाया होता है उसी को हम कहते हैं हमारा नॉमिनल डाया। इसको हम फाई से लिखते हैं, ठीक है। तो ये तो नॉर्मल चीज़ थी, लेकिन अब जो ध्यान देने वाली बात है वो है क्या, ग्रॉस डायामीटर, ठीक है। इसको लिखते जाना, ग्रॉस डायामीटर ऑफ बोल्ट, यहाँ पे भी ऑफ बोल्ट लिख लेना, ठीक है, ऑफ बोल्ट यानी कि सकल व्यास किसका, बोल्ट का। तो अब लिख लेना इसको आगे ऐसे, बोल्ट का सकल व्यास, बोल्ट का सकल व्यास, ये आपकी अगली हेडिंग रहेगी, ठीक है। तो देखिए ग्रॉस डाया कैसे निकालते हैं इनके बारे में मैं थोड़ा थोड़ा बता चुका था कि अगर आपके पास नॉमिनल डाया दिया गया हो, ठीक है, यानी फाई आपको गिवन हो, तो आप लोग ग्रॉस कैसे निकालोगे, ग्रॉस डाया यानी डी नॉट। देखिए ग्रॉस डाया को डाया ऑफ होल भी कहा जाता है, ये ध्यान रखिए, यानी प्लेट में जो होल बनाएंगे उसका डाया, ठीक है, डाया ऑफ होल। तो नॉमिनल में मैं आपको कुछ चीज़ें बताया था, ध्यान से इसको ऑब्जर्व करना। बताया था कि अगर आपका नॉमिनल डाया बारह एम एम से चौदह एम एम तक है, ठीक है, यानी फाई की वैल्यू, तो अगर आप ग्रॉस निकालना चाह रहे हैं तो आपको नॉमिनल में एक जोड़ना है, तो आपके पास डी नॉट की वैल्यू आ जाएगी। फिर बताया था कि यही वैल्यू अगर आप लोगों की सोलह एम एम से चौबीस एम एम तक है फाई का वैल्यू, ग्रॉस निकालना है तो नॉमिनल वाले में क्या करेंगे, दो जोड़ेंगे, दो एम एम कर लेना यहाँ, ठीक है, एम एम, दो एम एम, तो ये तुम्हारा डी नॉट का वैल्यू आ जाएगा। लेकिन बताए थे अगला कि यही अगर आपका more than twenty four M M है, more than twenty four M M, तो फिर आपको ग्रॉस अगर निकालना है तो नॉमिनल में कितना जोड़ना है, सीधा तीन एम एम जोड़ना है, ठीक है। तो ये टेबल भी तुम अपने साथ बना करके इसको रख सकते हो, ठीक है। तो ये तो था आपका ग्रॉस डायमीटर वाला जो कि न्यूमेरिकल में यूज़ होगा, ठीक है। चलिए अब हम तीसरा जो स्टैंडर्ड है वो हमारा है पिच। पिच कितना लेंगे, ठीक है। तो पिच बिल्कुल सेम रहेगा दोस्तों आप लोगों का, जैसे आप रिवेट में पढ़े थे वैसे ही। तो सबसे पहले आपको पढ़ना है कि मिनिमम पिच आप कितना लेंगे, मिनिमम पिच। तो मिनिमम पिच आपको वही लेना है जीरो पॉइंट टू फाइव, और इन टू में क्या होता था, नॉमिनल डाया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग यूज कर लोगे नॉमिनल डाया यानी कि फाई, ठीक है। ध्यान रखना, आप डी और डी नॉट का कन्फ्यूजन मत पालना, मैं जहाँ भी नॉमिनल डाया लिखूँ समझ लेना फाई, ठीक है। तो ये तो मिनिमम था। अगर हम बात करें कि मैक्सिमम हमारा कितना हो सकता है, तो मैक्सिमम के लिए अलग-अलग केस थे। पहला हमारा था कंप्रेशन के लिए, इसके लिए अगला था टेंशन के लिए रिवेट में, वैसे ही आपको सेम यहाँ करना है। अगला था टैकिंग रिवेट, ठीक है। अगला क्या था, टैकिंग रिवेट। तो कंप्रेशन में कितना होता था, ट्वेल्व टी और दो सौ एम एम में जो कम होता था वो लेते थे। टेंशन में कितना था, सिक्सटीन टी और दो सौ एम एम में जो कम होता था, ठीक है। इसमें थर्टी टू टी और तीन सौ एम एम इनमें जो कम होता था वही हम लोग लेते थे, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है बहुत अच्छे से। अगर मैं बात करूँ टी की वैल्यू क्या होती थी, तो टी की वैल्यू होती थी थिनर प्लेट की आपकी थिकनेस। जैसे अगर लैब जोड़ में एक प्लेट ऐसे है और एक प्लेट ऐसे है, ये आपकी सपोज आठ एम एम की, ये दस की, तो टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, आठ हो जाएगी, ठीक है। अगर लैब जोड़ है इस तरीके से, मान लो ये इस तरीके से दो मेन प्लेट लगा रखी हैं, ठीक है, ऊपर से एक कवर प्लेट ये है, एक कवर प्लेट ये है। अगर मान लो कवर प्लेट छः छः एम एम की हैं या आठ आठ की हैं, छः छः की हैं, और ये आपकी मेन प्लेट दस दस की हैं, तो आप क्या करोगे, पहले इन दोनों को जोड़ लोगे तो ये कितना हो जाएगा, छः और छः बारह, और ये बारह देखोगे दस से कम है या ज़्यादा, तो अभी तो ज़्यादा है तो टी का वैल्यू दस होगा, ठीक है। इतनी चीज़ समझ गए कि नहीं समझ गए, समझ गए होंगे, ठीक है। लेकिन बाई चांस मान लो आपकी कवर प्लेट आठ आठ एम एम की हो जाती, कवर प्लेट आपकी आठ आठ एम एम की हो जाती, ठीक है, और सपोज़ करके ये आपका मैं ज़्यादा कर देता हूँ, अठारह अठारह एम एम कर देता हूँ, ठीक है। तो अब इसको दोनों को जोड़ो तो आठ और आठ ये तो सोलह हो जाएगा और ये अठारह है, तो फिर अठारह और सोलह में कौन कम है, सोलह, तो टी का वैल्यू ये हो जाता है। सबको समझ में आ गया होगा मैं कहने क्या वाला हूँ, ठीक है। पिच, और पिच क्या लेंगे, तो पिच आप सब पता है पिच क्या होती है। जैसे कि अगर आपका ये प्लेट है तो प्लेट में अगर ऐसे आपने होल बना रखे हैं तो ये जो डिस्टेंस होती है यही तो पिच होती है, होती है कि नहीं होती है। लेकिन न्यूमेरिकल केस में, न्यूमेरिकल के केस में ये जो आपका गेज होता है, ये गेज, इसी को पिच के बराबर मान के चलते हैं हम लोग, ठीक है। ये ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना। इसीलिए जो ये वैल्यूज फाइंड करोगे ये एक्चुअल में गेज होता है, लेकिन न्यूमेरिकल वाला इसको पिच ही कहता है बार बार, तो हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। कंफ्यूज ना होना आप लोग, ठीक है। चलिए अगला समझिए, अगला आपको समझना दोस्तों एज डिस्टेंस के बारे में, ठीक है। एज डिस्टेंस के बारे में, किनारा दूरी के बारे में, यानी ई के बारे में, ठीक है। अब एज डिस्टेंस के बारे में सभी लोग जानते हैं। ये देखिए, अगर इस तरीके से आपने लगा रखे हैं मान लो ये बोल्ट, तो ये पहली रिवेट लाइन से बाहरी किनारे तक की दूरी ये, यही तो एज डिस्टेंस होती है ये वाली। तो ये एज डिस्टेंस कितनी रखनी है, मिनिमम कितनी होती है, मैक्सिमम कितनी होती है, ये थोड़ा सा हम समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझेंगे मिनिमम कितनी होती है, मतलब न्यूनतम हम कितनी रख सकते हैं। तो देखिए वहाँ पर तो हम आपको सीधा बता दिए थे रिवेट वाले में, एक सेकेंड, रिवेट वाले में तो हम आपको सीधा बता दिए थे कि आपको जो ये एज डिस्टेंस रखनी है कितनी रखनी है, वहाँ बता दिए थे 1.7 इंटू ग्रॉस डाया, है ना, या नॉमिनल डाया बताए थे, नॉमिनल डाया बताए थे, ठीक है। पीछे जब हम बताए थे तो बताए थे 1.7 इंटू नॉमिनल डाया, यही तो बताए थे, ठीक है। ये तो एक नॉर्मल फार्मूला था एज डिस्टेंस के लिए, एज डिस्टेंस के लिए एक नॉर्मल फार्मूला ये बताए थे रिवेट वाले जब क्वेश्चंस कराए थे वहाँ पे, ठीक है। हालाँकि नॉमिनल डाया को देखते हुए हम लोगों को क्या करना होता था, स्टील टेबल से वैल्यूज़ देखनी होती थी, या ग्रॉस डाया के बेस पे भी आप लोग जो है एज डिस्टेंस की वैल्यू देख सकते थे, ठीक है। बस आपको ये पता होना चाहिए था कि आपने फिर उसमें मशीन फ्लेम्ड कर रखा है या हैंड फ्लेम्ड कर रखा है, तो उसके बेस पे आप एज डिस्टेंस देख लेते थे, ठीक है। इतना आप सबको पता था, वही काम यहाँ पे भी करना है, ठीक है। लेकिन इसके लिए बनाए गए हैं फॉर्मूले, ठीक है। तो आपको फॉर्मूले से वैल्यू निकालनी है, तो आप एज डिस्टेंस कम से कम कितना रखना है वो निकालते हो, और मैक्सिमम कितना रख सकते हैं वो आपको निकालना होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मिनिमम। तो मिनिमम में पहली चीज़ और दूसरी चीज़, पहली चीज़ ये है कि मिनिमम वैल्यू आप दोस्तों 1.5 इंटू ग्रॉस डाया, कितना ग्रॉस डाया यानी कि डी नॉट, ये चेक करोगे, और दूसरा आप चेक करोगे 1.7 इंटू ग्रॉस डाया। अब कंफ्यूज मत होना कि सर रिवेट में तो आपने 1.7 इंटू नॉमिनल डाया लिखवाया था, तो सर ये तो फिर गलत हो जाएगा, यहाँ आप ग्रॉस करा रहे हो। हम कहेंगे बिल्कुल गलत नहीं होगा। वहाँ पर हम आपको बताए भी थे कि जो ये 1.7 ये, ये जो फार्मूला बताए थे पिछले वीडियोस में जब हम रिवेट जॉइंट पढ़ रहे थे, तो वहाँ बताए थे कि 1.7 इंटू नॉमिनल डाया करोगे तो तुम्हारा एज डिस्टेंस आ जाएगा। क्या इस फॉर्मूले से एज डिस्टेंस फिक्स आता था? नहीं आता था, दो चार एम एम का डिफरेंस रहता ही रहता था, ठीक है। तो अब तुम अगर नॉमिनल रखोगे या ग्रॉस रखोगे तब भी तुम्हारा अंतर रहने वाला है। अगर एक्यूरेट वैल्यू चाहिए तो स्टील टेबल से ही वैल्यू उठानी पड़ेगी, वो भी देख करके। तो अब यहाँ पर तुम नॉमिनल रखो चाहे ग्रॉस, उतना ज़्यादा अंतर आने वाला नहीं है, लेकिन यहाँ ध्यान रखना ग्रॉस ही यूज़ करोगे, ठीक है। चलिए, तो 1.7 इंटू ग्रॉस डाया यानी डी नॉट, ये तुम दो फॉर्मूले यूज़ करते हो मिनिमम के केस में, ठीक है। एक तो ये और एक ये। अब ये कब यूज़ करना है, ये कब यूज़ करना है, तो दोस्तों ये जो 1.7 इंटू ग्रॉस डाया है ये आपको यूज़ करना है जब आपने मशीन फ्लेम्ड कर रखा हो। कैसा? मशीन फ्लेम्ड, ठीक है, यानी मशीन से फ्लेमिंग कर रखी है, ठीक है, उसकी घिसाई वगैरह। और 1.7 पॉइंट सेवन इंटू ग्रॉस dia आपको यूज़ करनी है जब आपने हैंड फ्लेम्ड कर रखा है। क्या हैंड फ्लेम्ड मतलब हाथ से घिसाई कर रखी है, तो उस टाइम पे एज डिस्टेंस ज़्यादा छोड़नी है। अगर मशीन से आपने घिसाई कर रखी है तो आपको एज डिस्टेंस कम छोड़नी है, 1.5, और ग्रॉस डाया से गुणा करा के देखना है, ठीक है। तो ये तो मिनिमम है। अब आपको बात करते हैं यहाँ पे कि मैक्सिमम कितनी होनी चाहिए। हालांकि मैक्सिमम वैल्यू पे हमने फोकस नहीं किया था रिवेट जॉइंट में, ना ज़रूरत थी वहाँ पे, लेकिन यहाँ एक बार ज़रूर चेक कर लिया करो कि मैक्सिमम डिस्टेंस कितनी हो सकती है एज डिस्टेंस की। तो मैक्सिमम जो वैल्यू है दोस्तों वो हो सकती है आपकी ट्वेल्व टी एफ साइलेंस। ध्यान रखना कितना होता है, ट्वेल्व टी एफ साइलेंस। लेकिन जो यहाँ एफ साइलेंस होता है उसका जो वैल्यू होता है दोस्तों टू फिफ्टी अपॉन में एफ वाई होता है, और एफ वाई का वैल्यू तो आप सबको पता है 250 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर होता है, ठीक है। तो अगर तुम एफ वाई की जगह भी 250 रखोगे और 250 से 250 कट जाएगा तो एफ साइलेंस का वैल्यू 1 आ जाएगा। और यहाँ जब एफ साइलेंस 1 रखोगे तो ट्वेल्व टी का ट्वेल्व टी ही रहेगा, यानी मैक्सिमम वैल्यू तुम ट्वेल्व टी रख सकते हो। और टी आपका होता है थिकनेस ऑफ थिनर प्लेट, ये ध्यान रखना, यानी जो कम मोटाई की प्लेट होगी उसी की थिकनेस आपको लेके चलनी है। तो इतनी चीज़ आपको स्टैंडर्ड्स के रूप में दोस्तों याद करनी थी, ठीक है। आपको जो सबसे अच्छे से याद करना है वो ये पॉइंट कि ग्रॉस डाया कैसे निकालना है, ठीक है। इसके बाद पिच याद करना है कि मिनिमम पिच कितना होगा और मैक्सिमम कितना होगा। तो मिनिमम आप फोकस करिए क्योंकि मैक्सिमम वैल्यू तक हम कभी पहुंचते भी नहीं हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको ध्यान रखना है एज डिस्टेंस। तो एज डिस्टेंस हम ये लेंगे, अगर मशीन फ्लेम्ड है तो ये ले लेंगे, यानी इसको सीयर्ड भी कहेंगे, और हैंड फ्लेम्ड है, सॉरी हैंड फ्लेम्ड को कहेंगे सीयर्ड और इसको कहेंगे राउंडेड, ये ध्यान रखना, ठीक है। ये दो टर्म यूज़ होते हैं, अगर मशीन फ्लेम्ड है तो उसको राउंडेड कहते हैं और अगर हैंड फ्लेम्ड है तो उसको सीयर्ड फ्लेम भी कह दिया जाता है। बुकों में ये देखने को मिल जाता है कभी कभी, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ आप निकालेंगे, इसको स्टील टेबल से नहीं देख पाएंगे आप लोग, ठीक है। हालांकि रिवेट में हम स्टील टेबल से देख लेते थे, ठीक है। तो ये आपको इतनी चीज़ें याद रखना है दोस्तों। अब जो हमारा अगला वीडियो होगा उसमें हम लोग दोस्तों पढ़ेंगे जो हम लोगों की स्ट्रेंथ होगी बोल्ट जॉइंट की, उसके बारे में, ठीक है। अब ये मत कहना सर इसके पीडीएफ स्क्रीन वगैरह पे कुछ शो करो, हम कहेंगे कुछ ज़रूरत ही नहीं है शो करने की। आपको दोस्तों करना क्या है, यही नोट करना है, क्योंकि इसमें कोई हिंदी इंग्लिश का तो खेल है ही नहीं है। बस आपको कुछ भी नहीं करना, आपको यहाँ से हेडिंग लगानी है, नॉमिनल आया उसमें ये डायग्राम बना लेना है बस। इसके बाद फिर ग्रॉस डाया में ये पूरी टेबल बना लेनी है और पिच में ये पूरी टेबल बना लेनी है, ठीक है। इसके बाद एज डिस्टेंस में ये पूरी टेबल बना लेनी है, ठीक है। ये देखो ये वाली कुछ लिखवाने वाला था ही नहीं, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए इसको यहीं एंड करते, छोटा सा टॉपिक था, लगभग चौदह पंद्रह मिनट का हो गया हमारा, ठीक है। अब हम लेके आएंगे आपको जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा दोस्तों, स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट जॉइंट, ठीक है। और स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट जॉइंट अगर फाइंड करना है तो आपको स्ट्रेंथ फाइंड करनी है बोल्ट की और प्लेट की, ठीक है। और उसको फाइंड करने के लिए उनका पहले फेलियर पता करेंगे, जैसे हमने क्या किया था रिवेट में किया था, यानी कि अगर रिवेट की स्ट्रेंथ चाहिए तो रिवेट का फेलियर निकालो, इसी तरीके से बोल्ट की स्ट्रेंथ चाहिए तो बोल्ट का फेलियर निकालो। और बोल्ट के फेलियर का मतलब है कि उसका शियर फेलियर और उसका बियरिंग फेलियर, ठीक है। तो शियर फेलियर और बियरिंग फेलियर अगर आ जाएगा तो हमारी बोल्ट की शियर स्ट्रेंथ और बियरिंग स्ट्रेंथ भी आ जाएगी। इसी तरीके से प्लेट की स्ट्रेंथ निकालनी है तो प्लेट का पहले फेलियर निकालना पड़ेगा, मतलब उसका टेंसाइल फेलियर, तो उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ आ जाएगी। तो इसी तरीके से हमारे पास जो हमारा बोल्ट होगा उसकी शियर स्ट्रेंथ, उसकी बियरिंग स्ट्रेंथ आ जाएगी, और फिर जो प्लेट होगा हमारा उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ आ जाएगा। तीनों में जो कम, हमारा कम से कम होगा वही हमारा स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट जॉइंट हो जाएगा। तो ये अब हमारा कल का टॉपिक रहेगा, आप सब सुन लोगे क्या आज ही, कुछ छोड़ दो कल के लिए, ठीक है। तो कल डिस्कस करेंगे इन सब चीज़ों के बारे में, ओके। तो चलिए फिर मिलते हैं बहुत जल्द जो हमारा अगला वीडियो होगा उसमें, और ये सारी चीज़ें याद करके आना आप, ठीक है। तो न्यूमेरिकल करेंगे तो फिर भी मज़ा आएगा, हालांकि कल तो न्यूमेरिकल नहीं हो पाएंगे, न्यूमेरिकल अगले वीडियो से होंगे, ओके। और कल के न्यूमेरिकल आपको याद करने पड़ेंगे, अच्छे से समझने पड़ेंगे, ओके दोस्तों, थैंक यू।